हाय प्यारे बच्चों, CWH Science Hazaribagh में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि क्लास इलेवेंथ का एग्जामिनेशन काफ़ी नज़दीक है, that mean सत्ताईस तारीख को है, अट्ठाईस तारीख को है, है ना। तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम अभी हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को एक्सप्लेनेशन के साथ बताएँगे। उसके साथ साथ और भी जितने क्वेश्चन होना चाहिए था इंपॉर्टेंट या उससे रिलेटेड क्वेश्चन, वो भी हम अभी आपको बताएँगे। और मॉडल सेट का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन आंसर विथ एक्सप्लेनेशन, वो भी आपके लिए कर दिया गया है, वो प्रीवियस वीडियो में आपको मिल जाएगा। उसमें दो क्वेश्चन छूट गया था किसी कारणवश, तो मॉडल सेट के नीचे आंसर दिया हुआ है, हमने आंसर को देख लिया है, वो क्वेश्चन सही है तो एक बार उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आज हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। इससे पहले एक नोटिस देना है आप लोग को, क्लास ट्वेल्थ के लिए जो सेशन 2024-2025 के लिए स्टार्ट होगा, ट्वेल्थ के लिए ऑनलाइन, ऑनलाइन कोर्सेज जिसमें मैं आप लोगों को फिजिक्स पढ़ाऊंगा, वो क्लासेस आप लोगों का दो मार्च से स्टार्ट होगा। दो मार्च से कंटिन्यूसली आपके पास लाइव क्लासेस होगी CWH Science के ऊपर में, जिसका एडमिशन अभी चल रहा है या इसके बारे में फर्दर इन्फॉर्मेशन आपको दे मिलता रहेगा या मिल चुका होगा, ठीक है। तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोग आपके एग्जामिनेशन में आने की पूर्ण संभावना है, उसको हम लोग आज डिस्कस करेंगे। इसको एक बार बढ़िया से देख लीजिएगा, मॉडल सेट को भी एक बार देख लीजिएगा और इत्मीनान के साथ एग्जामिनेशन में जाइएगा। मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा, ये हमको पूर्ण विश्वास है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यह सेशन। <clears throat> देखिए सेट नंबर एक, फिजिक्स का पहला सेट पहले स्टार्ट करते हैं। एक सेट में फिफ्टी क्वेश्चन है, फिर से सेकंड सेट है उसमें भी फिफ्टी क्वेश्चन है, यानी टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हंड्रेड है। विथ एक्सप्लेनेशन मैं अभी आपको बताऊंगा। पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल आराम से देखेंगे भाई, क्योंकि आप लोगों के एग्जामिनेशन में ये सारे क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना है। क्वेश्चन क्या है, the numerical value N of a physical quantity is related to the size of unit U of, of the physical quantity as. देखो हम लोग यूनिट एंड डायमेंशन में पढ़ाते हैं, N U is equal to होता है कांस्टेंट, है ना, कांस्टेंट। अच्छा, यदि N U is equal to constant है तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, N U is equal to one, ये भी कांस्टेंट है भाई। और यदि हम इसको एन इसको नीचे ले चलें, है ना, इसको नीचे ले चलें, कांस्टेंट है, या आप कांस्टेंट ही लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, कांस्टेंट लिखिए, कांस्टेंट लिखिए, constant. N is equal to one by U लिख सकते हैं। अब चूंकि ये कांस्टेंट है तो कांस्टेंट हटा करके हम लोग क्या लगाते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल।
डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हटा करके हम लोग को एक कांस्टेंट जोड़ते हैं। तो एक काम कीजिए, इस कांस्टेंट को हटा दीजिए तो N directly inversely proportional to हो जाएगा वन बाई यू, और यही आपका इस प्रथम क्वेश्चन यानी पहला क्वेश्चन का आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा। आप इसमें मिला लीजिए कौन सा ऑप्शन है, N directly proportional to U, नहीं भाई ये नहीं होगा। N inversely proportional to U, yes यही होगा, है ना। ये तो you square है, ये तो होगा नहीं, एन स्क्वायर ये भी नहीं होगा, यानी क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए question number second, which of the following is not the fundamental unit. इनमें से कॉस कौन फंडामेंटल यूनिट नहीं है, नॉट. भाई देखो फंडामेंटल यूनिट कितना हमने बताया था, सेवन। कौन? Mass, length, time, temperature, electric current, amount of substance and luminous intensity, सात हो गया। अब ये सात में से आप देखिए इसमें से कौन नहीं है, है ना। तो which of the following is not the fundamental unit, कौन एक फंडामेंटल यूनिट नहीं है। हमने सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताया, उसका यूनिट फर्दर होता है, है ना। तो मास का केजी होता है, ये फंडामेंटल यूनिट है। मीटर, एम मतलब मीटर होता है, यानी ये लेंथ का यूनिट है। एम्पियर, एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट होता है। न्यूटन, भाई यही ऑप्शन होगा इस क्वेश्चन का, क्योंकि न्यूटन कोई फंडामेंटल, न्यूटन कोई फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। न्यूटन फोर्स का यूनिट है, है ना, फोर्स का यूनिट है जो डेराइव्ड होता है। फोर्स की यदि बात करें, फोर्स, फोर्स, फोर्स की यदि बात हो रही है तो एफ is equal to क्या होता है, एम ए, है ना, M A. Force derived unit है, क्यों? क्योंकि यदि हम लोग इसको यूनिट और डायमेंशन के फॉर्म में इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे तो ये मास है और ये एसेलरेशन है। मास और एसेलरेशन को हम लोग बार बार ब्रेक करते चले जाएँगे तब तक जब तक कि ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी या फंडामेंटल फॉर्म में नहीं आ जाए और उसको हम लोग यूनिट के फॉर्म में नहीं ले सकें तब तक। तो आप देख लीजिए ये, ये मास तो फंडामेंटल है लेकिन एसेलरेशन जो है वो फंडामेंटल नहीं है, ये डिराइव्ड है, इसलिए इसको हम लोग तोड़ते हैं। ठीक है, तो आप सिंपल समझ जाइए, यहाँ पूछा गया था which of the following is not, कौन नहीं है क्या फंडामेंटल यूनिट, तो आप न्यूटन जो है वो फंडामेंटल यूनिट नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर हुआ। Question number third, which of the following is not the derived unit, not इसमें भी है लेकिन इसमें अब की बार क्या बोल रहा है, डिराइव्ड यूनिट। देखो सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी को छोड़ करके और यदि हम लोग प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल को छोड़ दें तो उसके अलावा जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी होती है वो सभी डिराइव्ड यूनिट होता है। तो सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी और वो जो दो है आ, आ, क्या एंगल में सॉलिड एंगल और प्लेन एंगल, उसको छोड़ करके जो कुछ भी हमको दिखेगा यहाँ पे वही इसका आंसर होगा, क्योंकि ये पूछ रहा है which of the following is not a derived unit. अच्छा, कौन ड्राइव्ड यूनिट नहीं है, यानी कौन फंडामेंटल है, है ना। क्वेश्चन घुमाया हुआ है, कौन फंडामेंटल है। तो न्यूटन देखिए ये ड्राइव है, जूल एनर्जी का ऐसा यूनिट होता है, ये तो अभी फोर्स का हमने भी बताया। वाट ये पावर का होता है, ये मीटर है, मीटर, मीटर किसका होता है, डिस्टेंस का होता है, यानी मीटर एसआई यूनिट है किसका, लेंथ का, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, light year, light year is the unit of light year. अब यदि लाइट ईयर की बात हो रही है तो लाइट ईयर में हम लोग समझते हैं एक लाइट ईयर बराबर क्या होता है, एक लाइट ईयर बराबर होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre. ये भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। ठीक, अब आप देख लीजिए लास्ट में क्या आ रहा है, मीटर, है ना, लास्ट में क्या आ रहा है भाई, मीटर। यदि लास्ट में मीटर आ रहा है इसका मतलब ये लेंथ का यूनिट है। किसका यूनिट है, लेंथ का यूनिट है। आप, आप देख लीजिए यहाँ पे क्या है, light year is the unit of, आप यहाँ मीटर देख रहे हैं तो लेंथ होगा या नहीं तो फिर डिस्टेंस होगा, तो आप इसमें से ढूंढ लीजिए, टाइम होगा नहीं, स्पीड होगा नहीं, डिस्टेंस यहाँ दिया, यानी इस क्वेश्चन का पार्टिकुलर सी ऑप्शन होगा, है ना। और इसका पूरा वैल्यू लाइट ईयर का होता है nine point four six into ten to power fifteen metre. ठीक है, अच्छा <clears throat> parsec के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो पार्सेक के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। पार्सेक के बारे में पूछा जाए तो पार्सेक, अ, भी डिस्टेंस का यूनिट है, और एक पार्सेक, है ना, एक पार्सेक इक्वल टू होता है three point zero eight into ten to the power sixteen metre, है ना, ये ध्यान में रखिएगा। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आने की पूर्ण संभावना है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। एक पार्सेक इक्वल टू इतना होता है और एक light year equal to nine point four six into ten to power fifteen metre होता है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया आपका, फाइव चलते हैं। Question number five, question number five क्या है, हाँ क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, dimensional formula of acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity, यदि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात हो रही है मतलब एक्सेलरेशन की ही बात हो रही है, तो acceleration due to gravity, gravity हम लोग नोटेशन किससे करते हैं, जी से, है ना, जी, यही एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, ये एक्सेलरेशन के बराबर होता है। तो एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है, we by T, मतलब वेलोसिटी बाय टाइम। यदि हम इसका डायमेंशन केवल पूछा गया ना, तो डायमेंशन आप निकालिए, वेलोसिटी का डायमेंशन होता है M zero L T minus one, है ना, और डिवाइड बाय यहाँ टाइम है टी, इसको और ऊपर ले चलिए तो ये हो जाएगा एम जीरो एल और T minus two, T minus two. आप इसमें आ, मिला लीजिए कौन सा इसमें से ऑप्शन दिख रहा है आपको। Dimensional formula of acceleration due to giro, acceleration due to gravity, यानी एम जीरो, एम जीरो ढूंढिए किसमें, इसमें भी है, इसमें नहीं है, इसमें भी है, इसमें नहीं, मतलब इन दोनों में से कोई एक होगा। आप यहाँ देख लीजिए एल और टी माइनस टू है, टी पर पावर माइनस टू किसमें, इसी में, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, फिर क्या कहता है dimensional formula of specific heat, है ना, dimensional formula of specific heat, specific heat, तो स्पेसिफिक हीट के बारे में थोड़ा सा जानना पड़ेगा आपको कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, तभी आप डायमेंशन लिख पाओगे। तो स्पेसिफिक हीट को एस से नोटिस करते हैं, एस से, और एस स्केल टू क्या होता है भाई, one by M delta Q by क्या, डेल्टा टी। अच्छा, यदि डेल्टा क्यू, यदि यहाँ डेल्टा क्यू आया है, इसका मतलब ये क्या है, चेंज इन हीट, क्या है, change in heat. Delta T क्या है, चेंज इन टेम्परेचर, और एम क्या है, एम है मास। अब आप लिख लीजिए, हम लोग जानते हैं कि heat is the form of energy, T जो है आपका टेम्परेचर है, एम मास है, इसका डायरेक्ट डायमेंशन लिखते, लिखते चलते हैं। Delta Q is the form of energy, मतलब कि एनर्जी का डायमेंशन लिख दीजिए, M L square T minus two और डिवाइड बाई एम, एम मतलब मास, तो मास, मास के लिए एम लिखिए, टी है मतलब केल्विन लिख दीजिए, एम एम कट जाएगा, और इसको यदि सॉल्व करें तो M to the power zero L square T minus two और टी माइनस टू और ये K to the power minus one आएगा। और आप ऑप्शन में मिला लीजिए, जो ऑप्शन मिल रहा होगा वही ऑप्शन होगा। M zero L one T minus two, M zero L two होना चाहिए था, एल टू इसमें है, M zero L two T minus two और के माइनस वन, यही ऑप्शन होगा, है ना। इसमें है M zero L two T minus two और के पर पावर माइनस वन इसमें नहीं है, ये नहीं होगा, माइनस टू माइनस वन है, एम स्क्वायर है, यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो हम ये भी बताते जा रहे हैं आपको कि कोई एक क्वेश्चन है और उससे रिलेटेड क्वेश्चन कौन-कौन सा बन सकता है, या तो फिर उसका रिलेशन क्या है, है ना। तो इससे आपको बेनिफिट क्या होगा कि एक क्वेश्चन के साथ कई क्वेश्चन आपको एक साथ क्लियर होते चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number seven, question number seven, question number seven क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कहता है a branch of physics dealing with motion without considering it cause known as. हम लोग यदि मोशन के बारे में अध्ययन करते हैं, मोशन के बारे में पढ़ते हैं, तो विदाउट कॉज, बिना रीजन के यदि हम लोग पढ़ें तो हम उसको क्या बोलते हैं। देखिए हम लोग पढ़ते हैं मोशन में काइनेमेटिक्स, डायनेमिक्स। डायनेमिक्स की जब बात आती है तो इसमें हम लोग जानते हैं कि विथ कॉज होता है, डायनेमिक्स में कुछ वजह होती है, और काइनेमेटिक्स में कोई वजह नहीं होता है। जैसे मक्खी का इधर उधर भिनभिनाना, ये क्या है, ये आपका काइनेमेटिक्स है। Kinematics that means without reason motion of the particle या मोशन ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो आप इसमें देख लीजिए, पूछता है कि the branch of physics dealing with the motion without considering cause of cause, without cause, है ना, बिना किसी कारण के, तो कि बिना किसी कारण के, कारण के लिए डायनेमिक्स होना चाहिए, बिना कारण के लिए काइनेमेटिक्स होगा, ये ध्यान रखिएगा। हाइड्रोडायनेमिक्स नहीं होगा, ये फ्लूइड का प्रॉपर्टी है, मैकेनिक्स भी आपका नहीं होगा, है ना। तो यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of motion of an object that moves in straight line. किस तरह का मोशन का, किस तरह का ऑब्जेक्ट का मोशन मूव करता है, कैसा, स्ट्रेट लाइन में, सीधी रेखा में। तो सीधी रेखा को हम लोग और भी किस नाम से जानते हैं, तो रेक्टिलिनियर के नाम से जानते हैं, है ना, एक समान गति जिसको बोलते हैं हम लोग। तो रेक्टिलिनियर जहां आपको दिख रहा होगा वही इसका ऑप्शन होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, पीरियोडिक मोशन नहीं होगा, सर्कुलर मोशन एक अपने आप में चैप्टर है, है ना। None of this, none of this तो होने की कोई संभावना नहीं है। Question number nine, question number nine बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, एक न्यूमेरिकल है। इसमें से आपको, इसमें से आपको मैकेनिक्स के प्रॉपर्टी देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, a car starts from rest, rest है ना, ध्यान रखिएगा क्वेश्चन को जब भी न्यूमेरिकल आप बनाओ तो एक एक वर्ड का मीनिंग होता है तभी आपसे बन पाएगा question. A car starts from rest and acquire velocity equal to thirty, six, thirty six kilometre per hour after ten second, what is the acceleration of the car. कोई एक कार है जो कि रेस्ट से चलना स्टार्ट किया, रेस्ट मतलब विरामावस्था से, है ना। देखिए यहाँ पे हम बना रहे हैं, यदि ये चलना स्टार्ट किया विरामावस्था से तो आप मान लीजिए you equal to कितना है, zero. U equal to zero मतलब कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। Acquire velocity equal to thirty six metre kilometre per hour after ten second. अच्छा, जब दस सेकेंड बीत गया, कितना बीत गया, दस सेकेंड, तब इसका वेलोसिटी कितना हो गया, we equal to ये हो गया thirty six, thirty six kilometre per hour, ये हो गया। ठीक, what is the acceleration of the car, car के एक्सेलरेशन बताइए। ठीक है, तो सबसे पहली बात आप ये देख लीजिए कि किलोमीटर पर आवर में है तो किलोमीटर पर आवर को बदलिए, तो किलोमीटर पर आवर को बदलेंगे तो भी इक्वल टू ये है आपका V equal to thirty six kilometre, thirty six kilometre per hour. इसको कन्वर्ट करेंगे तो डायरेक्ट गुना भी कर सकते हैं, ऐसे हम तोड़ करके आपको बता रहे हैं। थर्टी सिक्स इंटू एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है बटा एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड होता है। ये दो जीरो दो जीरो मुस्कुरा रहा था, काट दिए, और ये थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स ऊपर नीचे कट गया, बचा कितना, टेन मीटर पर सेकेंड, यानी फाइनल वेलोसिटी का मान है थर्ट, टेन मीटर पर सेकेंड। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, एसेलरेशन। तो एसेलरेशन के लिए आप फॉर्मूला लगा दीजिए। एसेलरेशन के लिए कौन सा फॉर्मूला होगा भाई, आप यूज कीजिए V equal to U plus A T, है ना। फाइनल वेलोसिटी आपको दिख रहा होगा कितना आया है, दस, equal to initial velocity zero plus acceleration का मान आपको चाहिए इनटू टाइम का मान दिया हुआ है टी। अब ये हो जाएगा ten is equal to A T, ए टी, है ना। तो यहाँ तो टी का मान तो दिया हुआ है, तो आप टी का मान यहाँ पुट कर दीजिए, कर लीजिए। टी का मान है टेन, है ना, टेन सेकेंड दिया हुआ है। और यदि एसेलरेशन हम लोग निकालें यहाँ डायरेक्ट तो ये आसानी से हम निकाल लेंगे यहाँ से, ये हो जाएगा आपका कितना, टेन ए, और इसको नीचे ले आएंगे तो ए बराबर हो जाएगा ten by ten, that means इसको कट करेंगे तो वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका आंसर आएगा। और कहाँ नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। तो हमने कंसेप्ट बताया, यदि हम लोग को फॉर्मूला मतलब कि कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, फॉर्मूला में सेट करने का तरीका क्या है, फॉर्मूला में सेट करने का तरीका है कि आपका, आपको जो भी इसमें इंफॉर्मेशन दिया है उस इंफॉर्मेशन के अनुसार आपको सोचना पड़ेगा। V equal to U plus A T, यदि फॉर्मूला की हम लोग बात करें तो ये सारे फॉर्मूलेज होते हैं, हम यहाँ पे लिख देते हैं थोड़ा सा, V equal to U plus A T, आप जरूर पढ़े होंगे, ये ए टी है ये वाला लास्ट में। V square equal to U square plus two A S, और एक फॉर्मूला पढ़े हो S equal to U T plus half A T square, है ना। ये सारे फॉर्मूले आपके जुबान पे होना चाहिए किसी भी प्रकार के बेसिक बेसिक न्यूमेरिकल्स बनाने के लिए, ठीक। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। इस क्वेश्चन का पार्टिकुलर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, वन मीटर पर सेकेंड। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, question number ten, question number ten क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन, हाँ, if a body is released from certain height, अच्छा एक ऑब्जेक्ट को कुछ हाइट से रिलीज किया जाता है, मान लीजिए ऑब्जेक्ट ये है, है ना, then final velocity becomes, तो फाइनल वेलोसिटी कितना होगा, तो यदि इसको यहाँ से रेज किया गया है तो फाइनल वेलोसिटी भी होगा, इनिशियल वेलोसिटी का मान जीरो होगा, है ना, क्योंकि इनिशियली ये रेस्ट में होगा, फाइनल वेलोसिटी का मान जीरो नहीं होगा। मान लीजिए कि इसका हाइट जो है, इसका हाइट आप नहीं भी मानेंगे तब पर भी काम चल जाएगा, एच है। आपसे क्या पूछा जा रहा है, फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी कितना होगा, तो फाइनल वेलोसिटी भी बराबर you plus, देखिए जब ऊपर से नीचे ऑब्जेक्ट आता है एसेलरेशन का मान प्लस जी एक्ट करता है, है ना, प्लस जी, और नीचे से ऊपर जाता है तो माइनस जी एक्ट करता है। इसका मतलब है कि यहाँ ऊपर से आ रहा है मतलब कि ड्रॉप किया गया है, तो u equal to ए का जगह पर प्लस जी होगा, यानी ये, अ, फॉर्मूला ये था v बराबर u plus A T. अब a के जगह पर रिप्लेस हो जाएगा g, तो v equal to U plus A के जगह पर g replace होगा तो g हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा t। आपसे u का मान क्या है, जीरो, u का मान जैसे ही जीरो बैठाएंगे तो ये हो जाएगा क्या, जी टी, यानी v equal to हो जाएगा जी टी। ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा जी टी। कभी-कभी आपसे ये पूछ देगा कि दस सेकंड में ये गिरता है तो फाइनल वेलोसिटी कितना है, तो टी का वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिएगा और जी का वैल्यू यदि लेने के लिए बोलेगा तो लेने के लिए बोलेगा 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और यदि नहीं लेने के लिए बोलेगा, क्वेश्चन में नहीं जिक्र रहेगा, तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आप ले सकते हैं, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का option number v equal to G T जहां नजर आ रहा है वही होगा option v equal to G T, यानी ये हो जाएगा। ए एंड सी लिखता है, ए एंड सी लिखता है यहाँ पर। अच्छा, इसको भी हल्का सा चेक कर लेते हैं हम, है ना। वी एस बराबर यू टी प्लस हाफ और ये जी टी स्क्वायर एस बराबर, तो ये हो जाएगा एस इक्वल टू ये जीरो प्लस हाफ और ये जी टी स्क्वायर। तो फाइनल रेट नहीं, ये तो नहीं होगा। और यदि हम इसकी बात करें V square equal to U square plus two A S की, तो वी स्क्वायर इक्वल टू ये, ये तो हो जाएगा जीरो प्लस टू ए और ये हाइट यदि दिया हुआ रहता एस, एस के जगह पर एच हो जाएगा, तो V equal to under root two G होगा, यहाँ पर टू जी और ये एच होगा। तो under root two G H तो दिया नहीं है, केवल टू जी एच दिया है, भी का स्क्वायर भी नहीं लगाया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। केवल एक, एक, एक ही इसका ऑप्शन करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर डी में दिया था ए एंड सी, इसलिए हमने इसको चेक कर लिया, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 क्या है? A vehicle travels half, half the total distance with speed V one, half यानी दो इक्वल डिस्टेंस की बात हो रही है, ये आधा डिस्टेंस मान लिया जाए, ये टोटल डिस्टेंस एक्स है मान लिया जाए, तो ये आधा डिस्टेंस एक्स बाई टू होगा, ये आधा डिस्टेंस एक्स बाई टू होगा। क्या कहता है कि half of the total distance, total distance का आधा दूरी कितना स्पीड से ट्रेवल करता है we one से, यानी we one speed से ये चल रहा है, and rest half of the speed, और जो बच गया जो आधा स्पीड है वो कितना स्पीड से ट्रेवल करता है we to से, ये we to से ट्रेवल करता है, ठीक। Then average speed of the particle over the whole period of motion, तो पूरे पीरियड ऑफ मोशन के लिए एवरेज स्पीड का मान कितना होगा, ठीक है, एवरेज स्पीड का मान कितना होगा। टाइम पीरियड के बारे में यदि बोला जाता तो हम लोग, अ, two V one V two by V one plus V two वाला कंसेप्ट हम लोग यूज करते, या हम लोग इसको एक्सप्लेन करेंगे तो वो वाला फॉर्मूला आ जाएगा। अभी फिलहाल आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, V one plus V two divide by two, क्योंकि हाफ हाफ डिस्टेंस से ट्रेवल कर रहा है अलग अलग वेलोसिटी से, तो एवरेज निकालने के लिए दोनों को ऐड कर देंगे, दो से भाग दे देंगे तो एवरेज स्पीड आ जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 12, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 12 आपके एग्जामिनेशन में आ सकता है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है।
कहता है consider a body moving with acceleration two metre per second square. ये गिवन है, क्या गिवन है? गिवन है a is equal to two metre, a is equal to two metre per second square. After t seconds its velocity is ten metre per second. अच्छा, इसको लिखते जाते हैं। क्या कहता है? Consider body moving with acceleration, acceleration से मूव कर रहा है, ए का मान दिया हुआ है two metre per second square और दस सेकेंड के बाद यानी टी का मान यदि हम लोग दस सेकेंड लेते हैं तो इसके बाद इसका स्पीड जो हो जाता है वो फाइनल स्पीड दस मीटर पर सेकेंड हो जाता है। ठीक, दस मीटर पर सेकेंड हो जाता है, दस मीटर पर सेकेंड। तो कहता है कि समय कितना होगा? हाँ, टी तो दिया ही नहीं है। एक मिनट, एक मिनट बच्चे, एक मिनट, हाँ फिर से इसको देखते हैं। Consider a body moving with acceleration, acceleration a से मूव कर रहा है और एक्सेलरेशन का वैल्यू दिया हुआ है two metre per second square. After t second, t समय के बाद टी का वैल्यू पूछा जा रहा है आपसे, इट्स वेलोसिटी, इसका वेलोसिटी जो है वो दस मीटर पर सेकेंड आ जाता है, मतलब we is equal to हो जाता है दस मीटर पर सेकेंड। तो आपको टाइम पूछा जा रहा है, है ना, यानी दस मीटर पर सेकेंड का वेलोसिटी एक्वायर करता है कितना समय में, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, दस मीटर पर सेकेंड का दूरी कितना समय में एक्वायर करता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो एक्सेलरेशन तो दिया है, फाइनल वेलोसिटी दिया है, है ना, एक्सेलरेशन की बात करता है। तो यदि हम लोग ये लगाएँ formula, V square equal to U square plus two A S, two A S, है ना, तो फाइनल वेलोसिटी का मान कितना आ रहा है दस, तो ये हो जाएगा दस का square equal to U square, है ना। यदि ये इनिशियली रेस्ट से चलना स्टार्ट किया होगा तो यू का ये हो जाएगा zero square plus two into A, A acceleration कितना है भाई टू, यानी टू मीटर पर सेकेंड, और ये एस, तो ये हो जाएगा अब टेन टेन जा हंड्रेड is equal to हो जाएगा जीरो प्लस फोर एस, और ये एस is equal to हो जाएगा हंड्रेड डिवाइड बाई फोर। इसको यदि कट करेंगे तो एस is equal to कितना हो जाएगा twenty five, twenty five metre. आप ये समझ लीजिए दस, दस सेकेंड में, अ, सॉरी, अ, सेकेंड की तो बात ही नहीं हो रही है, यानी फाइनल वेलोसिटी जब भी, अ, एक्वायर किया है दस मीटर पर सेकेंड, तब तक ये पच्चीस मीटर चल चुका है। ठीक है, तो अब इसको हम लोग, अ, को टाइम चाहिए तो हम लोग इक्वेशन यूज करते हैं। ऑल्सो, ऑल्सो हम लोग जानते हैं S is equal to U T plus half A T square. इसमें यूज कर लीजिए, एस कितना चला है twenty five equal to U कितना है जीरो चला है जीरो, टी का मान टी से ऐसे भी इसको, अ, टी से गुना करेंगे जीरो ही आ जाएगा, प्लस वन बाई टू और ए एक्सेलरेशन का मान टू है और टी का तो हमको वैल्यू चाहिए ही चाहिए, टी का स्क्वायर।
तो यदि हम इसको कट करें टू से टू कट जाएगा तो ये हो जाएगा twenty five is equal to T square और T is equal to under root twenty five हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव का रूट कितना होता है बच्चा? फाइव, यानी फाइव सेकेंड इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आप देख लीजिए फाइव सेकेंड कहीं नजर आ रहा है तो वही आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। Question number thirteen, a vector is not changed if, एक वेक्टर कब चेंज नहीं करेगा, है ना। देखिए it is displayed parallel to itself, it is rotated, uh, through an arbitrary angle, it is multiplied by an arbitrary angle, it is cross multiplied by a unit vector, है ना। एक वेक्टर कब नहीं बदलेगा, एक वेक्टर कब चेंज नहीं होगा, है ना। वेक्टर नहीं चेंज होने का कंडीशन पूछा जा रहा है आपसे, तो क्या क्या है ऑप्शन में देख लीजिए। It is displayed parallel to itself, यदि ए वेक्टर है, ए वेक्टर है और एक और वेक्टर बी है, और यदि ये दोनों पैरेलल है, ए का वेक्टर पैरेलल है किसका, बी के वेक्टर का, तो एंगल का मान जीरो होगा, ए और बी का मल्टीप्लाई जो आएगा वो आएगा, ठीक है। It is rotated through an angle, arbitrary angle, इसको कुछ एंगल से इसको रोटेट करेंगे तो ये चेंज होते रहेगा हमेशा। It is multiplied by an arbitrary angle, arbitrary angle से गुना करेंगे तब भी चेंज हो जाएगा। It's cross multiplied by a unit vector, यदि हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाइड कर दें किससे, यूनिट वेक्टर से, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें किससे, यूनिट वेक्टर से, यदि यूनिट वेक्टर से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वेक्टर जो है, है ना, एक नया वेक्टर ही रहेगा, मतलब ये चेंज नहीं करेगा, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखो भाई इसमें क्या कंसेप्ट है, कंसेप्ट है यदि हम लोग दो वेक्टर को आपस में क्रॉस करते हैं, यदि दो वेक्टर को आपस में क्रॉस करते हैं तो प्राप्त होने वाला तीसरा वेक्टर भी एक वेक्टर ही होता है जो उन्हीं दोनों वेक्टर पर परपेंडिकुलर होता है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ए का वेक्टर का मॉड, बी का वेक्टर का मॉड, साइन थीटा और ये क्या नॉर्मल यूनिट वेक्टर। ये देखिए ये नॉर्मल यूनिट वेक्टर क्या है, यूनिट वेक्टर है। नॉर्मल यूनिट वेक्टर क्या है, यूनिट वेक्टर है। और यहीं से ये क्वेश्चन है, यानी it is cross multiplied by unit vector. देखिए ये यूनिट वेक्टर से यदि हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, what is the magnitude of unit vector, unit vector का मैग्नीट्यूड कितना होता है। ठीक है, देखिए यदि यूनिट वेक्टर के मैग्नीट्यूड के बारे में यदि बात करता है तो यूनिट वेक्टर देखिए यदि मान लीजिए एक वेक्टर है, है ना, ये एक वेक्टर है और ए का यूनिट वेक्टर ऐसे कैप से हम लोग नोटिस करते हैं, तो यदि हम लोग ए का कैप लिखें तो हम लोग लिखते हैं कैसे, ए का वेक्टर और डिवाइड बाय इसी के मॉडुलर से भाग, ये यूनिट वेक्टर का एक साइन है। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके एग्जामिनेशन में आ सकता है। कोई एक आर्बिट, अ, कोई भी एक अल्फाबेटिकल लेटर दे देगा और इस तरीके से लिख देगा। तो यूनिट वेक्टर लिखने का सही तरीका ऐसा ही है। यदि मान लिया जाए सपोज दैट कि बी लिखते हैं तो बी का यूनिट वेक्टर इजकल टू क्या होता, बी का वेक्टर और डिवाइड बाय बी, बी के वेक्टर का मॉडुलस, ये भी आंसर सही था। मतलब ये ए के फॉर्म में लिखा हुआ है और ये बी के फॉर्म में लिखा हुआ है। अभी हम, अभी हमारे पास क्वेश्चन क्या है, मैग्नीट्यूड कितना होना चाहिए, मैग्नीट्यूड कितना होना चाहिए, unit vector. What is the magnitude of unit vector. तो यूनिट वेक्टर का यदि हम लोग मैग्नीट्यूड लेते हैं, यदि एन के फॉर्म में लिखें तो इसका यूनिट वेक्टर हमेशा वन होता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। लेकिन यदि यूनिट वेक्टर की जगह पर नल वेक्टर लिखता तो आंसर कितना होता है, जीरो होता है, है ना। आंसर कितना होता है भाई, जीरो होता है, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कंप्लीट हो गया। फिफ्टीन यही देख लेते हैं। Fifteen, which is not a vector quantity, कौन वेक्टर क्वांटिटी नहीं है भाई। देखो वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी को छांटने का सिंपल सा तरीका बताते हैं। सिंपल सा तरीका क्या है, सबसे आसान तरीका है, जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज डिस्टेंस से बनेगा वो सारा स्केलर होगा, जितने भी फिजिकल क्वांटिटी वेक्टर से बनेगा वो सारा वेक्टर, सॉरी डिस्प्लेसमेंट से बनेगा वो सारा वेक्टर होगा, ठीक। अब आप यहाँ पे देख लीजिए, ढूंढ लीजिए which of the following is vector quantity, कौन एक वेक्टर है। तो टॉर्क, टॉर्क एक वेक्टर है। Displace which is not, oh sorry not, कौन एक वेक्टर नहीं है। देखिए टॉर्क एक वेक्टर है, अब इसका इक्वेशन भी हम लिखते जाते हैं। टॉर्क, टॉर्क की यदि बात करें तो टॉर्क इजकल टू होता है R cross F, R cross, R cross F, है ना। ये अच्छा से लिखाया नहीं, इसको हटा देते हैं, फिर से हम लिख देते हैं आपके लिए। देखिए टॉर्क का, टॉर्क लिखें तो torque is equal to, torque is equal to, ओहो, टॉर्क इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर क्रॉस एफ, ये वेक्टर है, ये क्या है, वेक्टर है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट भी एक वेक्टर है, अभी हमने बताया डिस्प्लेसमेंट या डिस्प्लेसमेंट से बनने वाला सारा फिजिकल क्वांटिटी वेक्टर होता है। वेलोसिटी भी डिस्प्लेसमेंट से बनता है, displacement divide by time velocity होता है, यानी ये भी नहीं होगा। स्पीड, यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। क्यों? क्योंकि स्पीड डिस्टेंस से बना है, distance divide by time is equal to क्या, distance divided by time is equal to क्या, स्पीड, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा, यानी पंद्रह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, सिक्सटीन, सिक्सटीन ट्रायंगल लॉ से है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखिए सिक्सटीन क्या है, which is true for the given diagram, given diagram के लिए कौन ट्रू है। देखिए ये इधर गया है ए, ए का वेक्टर, ये ऊपर गया है सेम ऑर्डर में है, प्लस बी का वेक्टर हम जानते हैं सेम ऑर्डर में ऐड होता है, और ये देखिए रिवर्स ऑर्डर में, ये इधर से इधर जा रहा था, वापस लाना चा-, आना चाहिए था, लेकिन उल्टा गया है, इसका मतलब ये रिजल्टेंट है, यानी सी का वेक्टर। अब आप मिला लीजिए, A plus B equal to C, A plus B equal to C, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, इफ ए प्लस बी का mod is equal to A minus B का मॉड and A and B are finite then A is parallel to B, A is perpendicular to B, A is equal to B, A is equal A का मॉडुलस is equal to be, मतलब कि A is equal to B vector में वो नहीं है, ठीक है, मॉडुलस हटा देंगे वेक्टर हट जाएगा, ठीक। तो देखिए इस क्वेश्चन को यदि हम लोग बनाते हैं क्वेश्चन नंबर 17, तो कैसे बनाएँगे, देखिए यहाँ लिखता क्या है, ए का वेक्टर प्लस बी का वेक्टर का मोड स्केल टू ए का वेक्टर माइनस बी का वेक्टर का मोड। इसको यदि तोड़ेंगे तो ये टूटेगा कि ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two times A B और ये कॉस थीटा, है ना। हर जगह यहाँ मॉडुलस लगा हुआ भाई, मॉडुलस और विथ वेक्टर, है ना, हमने हटा दिया है। ए माइनस बी तोड़ेंगे तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B और ये कॉस थीटा, ठीक। देखिए यदि हम इसको इधर लाएँगे तो ये, ये, ये और ये कर जाएगा, इसको उठा के लाएँगे तो टू टू फोर हो जाएगा, फोर ए बी और ये हो जाएगा आपका cos theta is equal to zero, है ना। और ये कॉस थीटा इजकल टू आपका कितना हो जाएगा, zero divide by four A B. इसको यदि हम लोग सॉल्व करें तो cos theta is equal to zero आएगा और कॉस थीटा में भाई जीरो किसका वैल्यू होता है, 90 डिग्री का, कॉस 90 डिग्री और थीटा इजकल टू क्या, 90 डिग्री। 90 डिग्री कहने का मतलब क्या है प्यारे बच्चों, पैरेलल, सॉरी परपेंडिकुलर, है ना। तो आप अब देख लीजिए इसमें कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, परपेंडिकुलर। हाँ, क्वेश्चन नंबर 17, 18 देखिए, how many minimum number of vector in different planes can be added to be, uh, to given a zero resultant. Zero resultant पाने के लिए एक प्लेन पर हम लोग मैक्सिमम कितना वेक्टर को ऐड कर सकते हैं, है ना, कितना वेक्टर को ऐड कर सकते हैं, तो मैक्सिमम मिनिमम हम लोग 3 वेक्टर को ऐड कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आप याद कर लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, what is the angle between negative vector, negative vector, negative vector के बीच का एंगल कितना होता है। देखो मान लीजिए कि ये वेक्टर पॉजिटिव वेक्टर है और ये एक नेगेटिव वेक्टर है, इसके बीच का एंगल कितना है 180 डिग्री, मतलब anti parallel. Option number B correct. एकदम आसान सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर बीस, twenty, a bullet of mass 5 gram is fired from a gun of mass 5 kg. What is the velocity of the muzzle if the recoil velocity is 500 meter per second? Muzzle velocity bullet को पूछा जा रहा है, यदि रिकॉल वेलोसिटी किसका, गन का है, यानी एक गन से एक बुलेट फायर किया गया है, एक गन से गोली छोड़ा गया है, गोली आ, आ, बोलता है कि बुलेट का जो मास है, गोली का मास जो है वो 5 ग्राम है और गन का जो मास है वो 5 किलो है। तो कहता है कि मजल वेलोसिटी का मान कितना है यदि रिकॉल वेलोसिटी 500 मीटर पर सेकेंड है तब। ठीक, चलिए इस क्वेश्चन को बनाते हैं इसको ऊपर करके।
ये question law of conservation of linear momentum से है, यानी मोमेंटम कंजर्वेशन के कंसेप्ट से ये बन जाएगा आसानी से। देख लीजिए, इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कहाँ की जगह यहाँ बना रहे हैं, ठीक है। देखिए मान लीजिए कि ये आपका बुलेट है, सॉरी ये गन है, गन तो ऐसा होता नहीं है, समझ लो ये गन है और ये बुलेट है, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ है, बुलेट का मास दिया हुआ है पाँच ग्राम, यहाँ ये पाँच ग्राम दिया हुआ है बुलेट का मास, यानी एम टू आप इसको मान लीजिए, ऐसे इसको हम मान लेते हैं एम टू इधर। फिर क्या कहता है, मास पाँच के जी किसका, गन का, गन का मास है पाँच के जी, यानी हम, हम इसको एम वन मान लेते हैं, M one equal to five K G, ठीक है। फिर क्या कहता है, what is the muzzle, what, what is the velocity of muzzle, है ना, muzzle if the recoil velocity is 500 metre per second, 500 metre per second recoil है, तो गन, uh, बुलेट ऑफ मास पाँच ग्राम निकल रहा है, है ना, यानी इसका रफ्तार ही दिया हुआ है 500 मीटर पर सेकेंड, यानी we to equal to दिया हुआ है 500 मीटर पर सेकेंड। तो मजल स्पीड पूछता है आपका, ये वाला स्पीड पूछा जा रहा है, we one का मान कितना होगा मान लीजिए। तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम में हम लोग क्या जानते हैं भाई कि M one V one equal to M two V two, M, M V, P equal to क्या होता है, एम वी, पी क्या है मोमेंटम, और एम क्या है मास, वी क्या है वेलोसिटी, पी बराबर एम वी मतलब पी बराबर एम वी, यानी ये आपका हो गया मास और ये हो गया आपका क्या वेलोसिटी। मास और वेलोसिटी को हम लोग जोड़ें, मास और वेलोसिटी को हम लोग जोड़ें तो हम लोग को क्या मिलता है प्यारे बच्चों, मोमेंटम। मास इंटू वेलोसिटी को हम लोग जोड़ें तो क्या मिलता है, मोमेंटम, ठीक। तो इसमें आप इसको केवल पुट कर दीजिए, ये है पाँच के जी, ये है पाँच के जी, और ये we one हमको चाहिए, we one चाहिए equal to M two, M two mass कितना है फाइव ग्राम, फाइव ग्राम, पाँच ग्राम को किलो में बदलिए, है ना, पाँच ग्राम को किलो में बदलिए तो पाँच गुना एक बटा एक हज़ार हो जाएगा, है ना, क्योंकि एक किलो में एक हज़ार ग्राम होता है, एक किलो में एक हज़ार ग्राम होता है, ठीक है। तो पाँच ग्राम में पाँच बटा एक हज़ार ग्राम होगा, और इंटू ये है आपका कितना we to कितना है फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड से इसको कट करेंगे तो टू टाइम्स ही चला जाएगा, यानी ये फाइव बाई टू हो जाएगा, और ये हो जाएगा V one equal to five two जा टेन, और डिवाइड बाई ये हो जाएगा फाइव, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, यानी we one equal to आएगा टू मीटर पर सेकेंड। ऑप्शन आप मिला लीजिए, है ना, टू मीटर पर सेकेंड, हाँ टू मीटर पर सेकेंड, इसका मतलब कहीं मिस्टेक हो गया। एक मिनट हम इसको पुनः बनाते हैं दोस्त, कैलकुलेशन है, मिस्टेक हो गया होगा, है ना। एक बार पुनः हम क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। A bullet of mass five gram is fired from a gun of mass five K G, five K G वाले गन से पाँच ग्राम बुलेट को फायर किया गया है। If the velocity of the muzzle What is the velocity of the muzzle if the recoil velocity is 500, 500 metre per second, है ना। मजल स्पीड पूछता है ना, यदि रिकॉल वेलोसिटी है 500 मीटर पर सेकेंड। इसमें दो कंडीशन है प्यारे बच्चों। पहला ये कि यदि गोली पिस्तौल के अंदर है, गोली पिस्तौल के अंदर है और यदि मजल स्पीड पूछा जा रहा है आपसे, तो रिएक्शन की वजह से, एक्शन रिएक्शन की वजह से इसका स्पीड, हम एक बार इसको पुनः बनाते हैं, एम वन, इसको एक बार, ये आपका गन है, ये आपका गन है, ये आपका बुलेट है। गन का वजन कितना दिया हुआ है, फाइव के जी, इसको थोड़ा रफ्तार से बनाते हैं, और ये कितना है, फाइव ग्राम, फाइव ग्राम, ठीक है, फाइव के जी। और रिकॉल वेलोसिटी कितना दिया हुआ है, फाइव हंड्रेड, रिकॉल वेलोसिटी दिया हुआ है फाइव हंड्रेड, मतलब गन ही रिकॉल करेगा, तो गन रिकॉल करेगा, है ना। पाँच ग्राम वाला बुलेट से इसको फायर किया गया था, पाँच ग्राम वाला बुलेट से फायर किया गया था, इसका मतलब है कि पाँच सौ मीटर, पाँच सौ मीटर पर सेकेंड से आगे जा रहा है, तो इसका रिकॉल वेलोसिटी इधर चाहिए। तो आप मान लीजिए M one V one equal to M two और ये we to, M one कितना है पाँच इंटू we one चाहिए, स्केल टू एम टू पाँच ग्राम यानी पाँच बटा एक हज़ार into V two, V two कितना है पाँच सौ, पाँच सौ दूनी एक हज़ार हो जाता है, और ये पाँच से पाँच कट जाएगा और we one scale to आ जाएगा वन बाई टू, यानी we one scale to होगा जीरो पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड। ओ सही, ठीक है। पिछले, अ, जब हमने प्रीवियस बार इसको हमने ट्राई किया था तो यहाँ कैलकुलेशन में हल्का सा मिस्टेक हो गया था बच्चों, इसलिए ये थोड़ा सा डिफर आ गया था आंसर। अभी ये करेक्ट है, जीरो पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है। ये लीनियर मोमेंटम के कंजर्वेशन पर बनेगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए। Two bodies moving with constant velocities collide with each other. दो बॉडी मूव कर रहा है विथ कांस्टेंट वेलोसिटी से, है ना, कोलाइड करता है एक दूसरे से। Which of the following quantities remain conserved. देखिए एक बॉडी दूसरे बॉडी से यदि कांटेक्ट करता है या कोलाइड, कोलाइड मतलब टकराता है, है ना। जैसे मान लीजिए ये एक मास, ये एक ऑब्जेक्ट है एम, ये एक ऑब्जेक्ट है, अ, एम टू, एम वन और ये एम टू, ये we one velocity चल रहा है मान लिया जाए, और ये we to velocity चल रहा है। कंडीशन ये है कि V one greater than V two है। इन सभी कंडीशन में क्या होगा, इन सभी कंडीशन में मोमेंटम कंजर्व रहेगा। और मोमेंटम कंजर्व क्यों रहेगा, क्योंकि मोमेंटम पी इक्वल टू होता है एम वी। आप देख लीजिए एम वन और ये we one momentum पहला का, एम टू और we to momentum दूसरा का, हर एक पॉइंट पर ये क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा, यानी मोमेंटम कंजर्व रहेगा, ठीक। यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, if the kinetic energy of body becomes four times, है ना, हाँ देखिए, if the kinetic energy of, of a body becomes 4 times of its initial value, initial value से काइनेटिक एनर्जी जो है वो कैसा है, 4 गुना है। The new momentum will more than its initial momentum by, more than its initial momentum by, क्या कहता है, काइनेटिक एनर्जी है ना, kinetic energy equal to half M V square है ना। फिर कहता है काइनेटिक, ये इनिशियल है, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी चार, चार गुना है इनिशियल का, है ना, तो यानी फाइनल इक्वल टू है 4 टाइम्स one by two M V square. इसको यदि कट करेंगे ये हो जाएगा 2 बार में कट जाएगा, यानी हो जाएगा टू एम we square, ठीक। फिर क्या कहता है, फिर क्या कहता है, the new momentum will more than its momentum by, है ना, पी बराबर क्या होता है भाई, एम वी, पी बराबर क्या होता है, एम वी, पी बराबर क्या होता है, एम वी, पी क्या है, मोमेंटम, एम क्या है, मास, वी क्या है, वेलोसिटी, ठीक है। यानी हम लोग चेंज इन मोमेंटम के फॉर्म में इसको कैलकुलेट करेंगे तो two M V minus M V, है ना, यानी एम वी यानी जितना इनिशियल है उतना ही फाइनल के फॉर्म में आ रहा है, और यदि उसको हम लोग एक्यूरेट माने तो वो 100% आएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 22 का क्वेश्चन नंबर बी, अ, क्वेश्चन नंबर 22 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। 23, which of the following is known as law of inertia. Law of inertia किसको बोलते हैं? तो न्यूटन्स ने 3 नियम बताया था, उसमें से पहला नियम को ही हम लोग लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम, Newton's first law. 24, the coefficient of friction mu is equal to, coefficient of friction mu किसके बराबर होता है? तो कोएफिशिएंट म्यू जो होता है वो टेन थीटा के बराबर होता है, और टेन थीटा के फॉर्म में यहाँ अल्फा लिखा हुआ है तो कोई बात नहीं है, म्यू इक्वल टू ये हो जाएगा आपका क्या, टेन अल्फा, क्योंकि अल्फा भी एंगल है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, the force of friction is equal to, force of friction देखिए यदि कोई ऑब्जेक्ट यहाँ है, इसका मास एम है, इसका रिएक्शन आर है, आर, और फोर्स यहाँ एफ लग रहा है, तो हम जानते हैं कि force directly proportional to R होता है, और फोर्स is equal to ये हो जाता है म्यू आर। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, the force of friction is equal to, force of friction कितना होगा, तो म्यू आर के बराबर होगा। तो म्यू आर कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 25 क्वेश्चन हो गया। 26 देखिए, क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, what is the unit of energy in CGS system. CGS system में एनर्जी का यूनिट क्या होता है? एसआई सिस्टम में एनर्जी का यूनिट जूल होता है, सीजीएस सिस्टम में एनर्जी का यूनिट अर्ग होता है, अर्ग, है ना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
पोटेंशियल एनर्जी, भाई potential energy P is equal to क्या होता है? Potential energy P is equal to M G H. ये मास है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और ये हाइट है। क्या दिखा हुआ है यहाँ? मास है, हाइट है, इसका मतलब जी यहाँ होगा, जी यहाँ होगा, मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Question number 28, area under force displacement, area under force displacement. यदि हम ग्राफ बनाएँ, यदि हम लोग ग्राफ बनाएँ इसका फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, तो देखिए ये फोर्स का है और ये डिस्प्लेसमेंट का है। यहाँ पे कोई भी ग्राफ रहेगा तो ये हमेशा वर्क डन बताएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Work is said to be zero work, work is said to be zero work. देखो इसमें जीरो वर्क होने का कंडीशन पूछा जा रहा है, समझिए। डब्ल्यू is equal to होता है F dot S, F dot S, F क्या है फोर्स, एस क्या है डिस्प्लेसमेंट, डब्ल्यू क्या है वर्क डन, और ये बीच में बिंदु टाइप का क्या है, ये है डॉट। यदि हम लोग वेक्टर की बात करें तो वेक्टर में हम लोग दो तरह का वेक्टर पढ़ते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट से रिलेटेड जितने भी फिजिकल क्वांटिटी बनेंगे सभी स्केलर होंगे, क्रॉस प्रोडक्ट से रिलेटेड जितने भी फिजिकल क्वांटिटी बनेंगे सभी वेक्टर होंगे, यानी work done scalar physical quantity. हमसे ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया, पूछा गया है वर्क कब जीरो होगा, है ना। तो देखिए इसको यदि ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा एफ एस कॉस थीटा। यदि एंगल का मान 90 डिग्री हो जाए तब जीरो हो जाएगा, यदि डिस्प्लेसमेंट का मान जीरो हो यानी डिस्प्लेसमेंट ही बॉडी ना करे तब जीरो होगा, या अप्लाइड फोर्स कुछ नहीं हो यानी फोर्स का मान जीरो हो तब पर भी वर्क डन जीरो होगा। आप यहाँ पे ढूंढ लीजिए इसमें से क्या दिया हुआ है। Work is said to be zero, zero कब है, एंगल के फॉर्म में लिखा है। एंगल 10 डिग्री रहेगा, 45 डिग्री रहेगा, 90 डिग्री रहेगा, 180 डिग्री था, अभी हमने बताया 90 डिग्री रहेगा तब ये जीरो वर्क होगा, क्योंकि कॉस 90 डिग्री का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। और इसके अलावा भी यदि हम लोग बात करें पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो की, तो यदि हम लोग थीटा का मान जीरो रखें तो ये पॉजिटिव वर्क डन देता है, है ना। यदि हम लोग थीटा का मान 90 रखें तो वर्क डन जीरो देता है, अभी हमने बताया। और यदि, अ, थीटा का मान 180 डिग्री रखें, मतलब एंटी पैरेलल रखें, तो वर्क डन कैसा होगा बाबू, नेगेटिव होगा, ठीक। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Question number 30, kinetic energy is conserved in, kinetic energy कब कंजर्व रहता है, काइनेटिक एनर्जी कब कंजर्व रहता है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी कब कंजर्व रहता है, देखिए perfectly inelastic collision, perfectly elastic collision, inelastic collision, both A and C. A क्या है भाई, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन है। बी क्या है, अ, सी के बारे में बोलता है ना, इलास्टिक कोलिजन। इलास्टिक कोलिजन में काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहता है, है ना। परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में काइनेटिक एनर्जी कंजर्व हो जाता है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number thirty one, thirty first, question number thirty first, thirty first क्या है, Moment of inertia of a solid sphere, solid sphere. देखिए कुछ कुछ इसमें से डायग्राम है जिसका आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे ये सॉलिड स्फीयर एक डायग्राम के फॉर्म में आया है, एम इसका मास है, रेडियस इसका आर है और डायमीटर के अलोंग बोला है, इसका नहीं, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट हो जाएगा, two by five M R square हो जाएगा। ठीक, question number thirty two, question number thirty two क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, escape, escape speed of on the surface of planet varies with the mass m of a body h, है ना। एस्केप स्पीड की बात करता है तो एस्केप स्पीड के बारे में पहले जानते हैं। We scale to होता है अंडर रूट टू, एक मिनट, ये क्या हो जाता है under root two G R. G क्या है? जी है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, आर है radius of the earth, two constant है। आप देख लीजिए यहाँ पे मास कहीं नहीं नजर आ रहा है, मतलब कि मास पर ये डिपेंड ही नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन में देखिए पहला का ऑप्शन दिया है M to the power zero, तो आप ये समझ लीजिए कि किसी भी वेरिएबल के ऊपर में इसके कपार पर यदि जीरो रहेगा तो इसका वैल्यू हमेशा वन होगा, यानी ये एक्चुअल में आपको एक बोला है और एक कांस्टेंट है और बाकी सब जगह मास के फॉर्म में दिया है, यानी ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट हो जाएगा। केवल ये आपको, केवल ये सोचना था इस क्वेश्चन में इस फॉर्मूले के आधार पर कि मास पर डिपेंड ये नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, which of the following Kepler's law, which of the following is Kepler's law? Law of orbit Kepler's का पहला नियम ही है, लॉ ऑफ एरिया सेकंड नियम है, law of time period third नियम है, यानी सब होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। अच्छा, यदि लॉ ऑफ एरिया की बात करता है तो इसमें एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लॉ ऑफ एरिया में क्या कंजर्व रहता है, तो लॉ ऑफ एरिया में एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहता है, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी अभी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। G is equal to, G किसके बराबर है, तो आप समझिए एफ is equal to क्या जानते हो, G M one M two by R square. ये क्या है, ये है न्यूटन्स यूनिवर्सल कॉन्स्ट, मतलब कि न्यूटन्स का यूनिवर्सल लॉ। इसको यदि हम लोग अरेंज करेंगे तो ये हो जाएगा एफ इंटू, ये इधर ले आएँगे तो एफ आर का स्क्वायर हो जाएगा, divide by M one into M two हो जाएगा, M one into M two और इक्वल टू क्या हो जाएगा जी। अब आप मिला लीजिए, एफ आर का स्क्वायर ऊपर में होना चाहिए, एफ आर का स्क्वायर केवल सी में है, यानी ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट हो जाएगा। नीचे भी मिला लेते हैं, एम और एम टू होना चाहिए, एम वन एम टू है, ठीक है। Escape velocity of the earth is, earth का एस्केप वेलोसिटी कितना होता है, तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड होता है, ये आप याद कर लीजिए। देखिए यहाँ टू जी, जी का मान नाइन पॉइंट एट और आर चौंसठ सौ किलोमीटर पुट कीजिएगा तो ये वाला वैल्यू निकल करके आपका आ जाएगा मैथमेटिकल कैलकुलेशन यदि कीजिएगा तो, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number 36, the ratio of the tangential stress, tangential stress and the shear strain is known as. देखिए टेंजेंशियल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेन के रेशियो को हम लोग बोलते हैं मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, इसको एक नाम से और जानते हैं, वो है शियर ऑफ मॉडुलस, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। लेकिन यदि इसमें से हम लोग बात करें तो तीन चीजें आती है इसमें, और तीन चीजें कौन-कौन सी आती है, सॉरी दो चीजें आती है, कौन-कौन सी। यदि एक आता है आपका Young's modulus of elasticity Y, जिसको हम लोग बोलते हैं फोर्स बटा area divide by change in length divide by length, ये। दूसरा क्या होता है bulk modulus of elasticity B, इसमें क्या होता है फोर्स बटा area divide by change in volume divide by original volume, और ये थर्ड वाला आपसे पूछा है, ठीक है। तो इसके अलावा भी इसके जगह पर ये दोनों पूछा जा सकता है, तो इसको आप दिमाग में रखिएगा, ठीक है। यानी option number, sorry question number 36 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Thirty six, uh, thirty seven question number देखिए, ये आपका सरफेस टेंशन से है। हाँ, क्या है 37, assess pressure inside soap bubble, soap bubble, soap bubble है ना, साबुन का जो बुलबुला रहता है सोप बबल, उसका रेडियस are है, तो सरफेस टेंशन टी है, तो वो किसके बराबर है, उसका प्रेशर। देखिए इसमें दो चीजें आती है, दो कंसेप्ट है इसमें। सोप बबल की यदि बात करें तो अंदर में भी एयर भरा हुआ रहता है, बाहर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए एयर आता है। और यदि हम लोग लिक्विड ड्रॉप की बात करें, ड्रॉप की बात करें तो ड्रॉप अंदर में बिल्कुल भरा हुआ रहता है, मतलब लिक्विड मॉलिक्यूल्स है, और बाहर में एटमॉस्फेयर आता है। तो उसमें यदि हम लोग बात करें किसमें, सोप बबल में, तो दो लेयर जो रहता है वो एयर के कांटेक्ट में रहता है, इसलिए टेंशन बराबर होता है फोर टी बाई आर, है ना। यहाँ देखिए, यहाँ टी लिख दिया है, यहाँ टी नहीं होना चाहिए था, यहाँ पी होगा, है ना, यहाँ पी होगा, पी प्रेशर, ठीक है, चेंज इन प्रेशर होगा, pressure is equal to four T by R, इसको आप करेक्शन कर लेंगे, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। लेकिन सोप बबल की जगह केवल दे देता लिक्विड ड्रॉप, तो फोर टी बाई आर नहीं बल्कि टू टी बाई आर होता ऑप्शन नंबर बी। मैं फिर, फिर से इस क्वेश्चन को दोहरा रहा हूं, यदि सोप बबल की बात किया जाए तो सोप बबल में आप देखिए कि मतलब कि, अ, जो साबुन का उसका बुलबुला होता है उसके अंदर वाले भाग में भी एयर कांटेक्ट रहता है, बाहर से भी एयर कांटेक्ट रहता है, यानी डबल सरफेस एयर के कांटेक्ट में है, इसीलिए वो फोर टी बाई आर होता है, मतलब डबल टाइम्स। और यदि हम लोग बात करें लिक्विड ड्रॉप की तो उसमें केवल सिंगल सरफेस यानी केवल ऊपर वाला सरफेस एयर कांटेक्ट में होता है, इसलिए इसका होता है टू टी बाई आर। तो जिसमें डबल सरफेस होता है केवल डबल टाइम्स मतलब दुगुना हो जाएगा और ये सिंगल टाइम्स रहेगा, मतलब pressure equal to two T by R. ये, ये जो प्रेशर है ये आपका लिक्विड ड्रॉप के लिए ड्रॉप है ना। और ये जो अभी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है सोप बबल के लिए पूछा गया है। एग्जामिनेशन में यदि इसको पलट करके दे तो आप इसमें कंफ्यूज ना करें, ठीक। चलिए question number 38, hydraulic brakes are based on the On which law hydraulic brake, hydraulic brake Pascal के नियम पर आधारित होता है, है ना, हाइड्रोलिक ब्रेक पास्कल के नियम पर आधारित होता है, ठीक। चलिए next question, highest up to which a liquid can rise in a capillary tube is given by. ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। एच इक्वल टू होता है two T cos theta by R, rho और जी। रो यहाँ क्या है, रो है आपका, रो है आपका डेंसिटी, रो है आपका डेंसिटी, जी है आपका ग्रेविटेशनल एसेलरेशन, ग्रेविटेशनल एसेलरेशन है ना, कॉस थीटा एंगल है, आर क्या है, जो स्फेरिकल सरफेस बनता है उसका रेडियस है, है ना, जो स्फेरिकल सरफेस बनता है उसका क्या है, रेडियस है। हम इसको लिख सकते हैं क्या, रेडियस। ये केवल फॉर्मूला है, इसको ध्यान में रखिएगा। Two T cos theta by R rho g या रो जी आर लिखा हुआ रहता है, कुछ भी लिखा हुआ रह सकता है, गुना में चलता है, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 कंप्लीट, 40 देखिए, 40 क्वेश्चन नंबर 14 क्या है, 40 क्या है, 1 joule is equal to, sorry 1 calorie is equal to, 1 calorie is equal to 4.2 joule होता है, है ना। ये एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन है, इसको भी आपको दिमाग में ही रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। First law of thermodynamics leads to conservation of energy, कहीं नजर आ रहा है तो वही आंसर होगा, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। पहला नियम थर्मोडायनेमिक्स में, पहला नियम एनर्जी कंजर्वेशन को बताता है, है ना। और पहला नियम है क्या चीज, पहला नियम किसी सिस्टम के बारे में यदि बात किया जाए तो अमाउंट ऑफ यदि हम लोग हीट देंगे इसको तो अंदर में इंटरनल एनर्जी चेंज करेगा, प्लस में वर्क डन होगा, यानी क्यू इक्वल टू हम लिख सकते हैं delta U plus, sorry delta के फॉर्म में नहीं लिख रहे हैं तो ऐसा ही लिखते हैं, you plus क्या डब्ल्यू। अब इसको डेल्टा के फॉर्म में लिखना चाहेंगे तो delta Q equal to delta U plus क्या डेल्टा डब्ल्यू, ये आपको आगे कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको सेट में मिलेगा, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा, conservation of energy. In isothermic process, isothermic process की बात करता है, है ना। Isothermic process, temperature is constant, pressure is constant, volume is constant, none of this. Isothermic process, isothermic मतलब हीट, तो हीट, आइसोथर्मिक मतलब, अ, हीटनेस या कोल्डनेस। तो इसमें temperature is constant, pressure, pressure तो कांस्टेंट नहीं होगा, है ना, वॉल्यूम भी कांस्टेंट नहीं होगा, नन ऑफ this, यानी ऑप्शन नंबर ए ही होगा। देखिए हम लोग चार तरह का, तीन, अ, तीन तरह का, चार तरह का हम लोग, अ, थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं। पहला क्या पढ़ते हैं हम लोग, पढ़ते हैं इसमें आइसोथर्मल प्रोसेस, दूसरा पढ़ते हैं एडियाबेटिक, तीसरा पढ़ते हैं आइसोकोरिक, आइसो, आइसोकोरिक, और चौथा पढ़ते हैं हम लोग आइसोबारिक। आइसोबारिक किसमें क्या कांस्टेंट रहता है इसको मैं बता रहा हूँ। आइसोथर्मल में हमेशा टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, रहेगा, एडियाबेटिक में हीट कांस्टेंट रहेगा, हीट कांस्टेंट रहेगा, आइसोबारिक में प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, और आइसोकोरिक में वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में फिक्स आएगा, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन आपका आइसोथर्मिक से है, यानी टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है isothermal equation of an ideal gas. Ideal gas में आइसोथर्मल इक्वेशन कौन है? तो आइसोथर्मल इक्वेशन देखिए P V equal to ideal gas के लिए पी वी बराबर एन आर टी होता है, ठीक, जहां पर टी क्या है, टेम्परेचर, टेम्परेचर यदि कांस्टेंट है तो सभी कांस्टेंट है, यानी पी वी इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, कांस्टेंट हो जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, पी वी इक्वल टू क्या, कांस्टेंट। पी वी इन्फिनिटी नहीं होगा, वन दिया है, जीरो दिया है, नहीं, कांस्टेंट होगा, क्योंकि ये बोलता है किसका, आइसोथर्मल, और अभी हमने तुरंत बताया कि आइसोथर्मल के लिए टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। टेम्परेचर यहाँ कांस्टेंट जैसे ही करेंगे, आर है रेबट कांस्टेंट, एन क्या है नंबर ऑफ मोल, वो भी कांस्टेंट, सब मिला करके कांस्टेंट, ठीक। चलिए question number 44, question number 44, question number 44 क्या है, work done in an isothermal process. Isothermal process के लिए वर्क डन दिया गया है टू पॉइंट क्या है, R T log ten V two by V one, सब में V two by V one है, V two by V one ही होगा। अब यहाँ देख लेना होगा कि लॉग टेन है कि एल एन के फॉर्म में है, तो एल एन के फॉर्म में ऑप्शन नंबर बी है, लॉग टेन यहाँ है, तो, अ, टू पॉइंट थ्री डबल जीरो ये इतना गुना नहीं होगा, ये तो होगा ही नहीं, ये, अ, रेशियो में नहीं होता है। लॉग बेस टेन तो यहाँ लिखा है, लेकिन फर्दर यहाँ सामने में कुछ नहीं गुना किया, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। ये इक्वेशन है, वर्क डन का इक्वेशन है, वर्क डन का जो इक्वेशन आता है वो डायरेक्ट आपके ऑप्शन में लिखा गया है, तो आप ध्यान में रखिएगा। First law of thermodynamics is given by, देखिए अभी तुरंत हमने अभी बताया था फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या बताता है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स अभी हम बताए हैं डेल्टा क्यू डेल्टा यू, और ये पी डी भी दिया है, है ना, पी डी भी दिया है, आप कंफ्यूज ना करें, ये वर्क डन ही है, है ना, पी डी भी के फॉर्म में दिया गया है, ये वर्क डन है, यानी delta Q equal to delta U plus P D V, option number A correct हो जाएगा। Question number 46, the highest of a geostationary satellite. Geostationary satellite है ना, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट का हाइट कितना होता है, तो अर्थ के सरफेस से 36,000 किलोमीटर ऊपर ये जियो स्टेशनरी सैटेलाइट मूव करता है। इसका मतलब इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एक चीज और इसमें आप जान लीजिए, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के ऊपर में जियो स्टेशनरी सैटेलाइट का नेट मास का जो वैल्यू होता है वो जीरो होता है। दूसरी बात, नेट फोर्स का भी वैल्यू जीरो होता है। क्यों होता है आप समझ लीजिए, नेट मास का मान जीरो होने की वजह से ये वेटलेसनेस का कंडीशन फॉलो करता है। कौन? जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, है ना। यदि मास बराबर जीरो यानी वेटलेसनेस के का कंडीशन ये फॉलो नहीं करेगा तो ये घूमते घूमते कभी ना कभी अर्थ के सरफेस पर गिर जाएगा, जो ऐसा पॉसिबल नहीं है या ऐसा नहीं होता है। इसका मतलब ये वेटलेसनेस के कंडीशन को फॉलो करता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Question number 47, Young's modulus of a wire depends upon. Young's modulus of a wire, Young's modulus किसको बोलते हैं? Y, Y equal to force बटा area divide by change change in length by original length. क्या क्या ऑप्शन में दिया देख लीजिए, its length, its area of cross section, its material, both A and B. देखिए लेंथ पर डिपेंड कर रहा है, एरिया पर डिपेंड कर रहा है, मटेरियल से इसको कोई लेना देना नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों ऑप्शन नहीं होगा। Question number 48, equation of continuity express the law of conservation of. देखिए इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी की यदि हम लोग बात करते हैं तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में different area of cross section, किसी भी पाइप के different area of cross section के बारे में हम लोग बात करते हैं और उसे लिक्विड फ्लूइड होता है, मतलब कि लिक्विड के लेयर के फॉर्मेट में वो सेपरेट होता है और ये आगे की ओर बढ़ता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि लिक्विड का जो क्वांटिटी है वो मास के फॉर्म में रहता है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि उसमें इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में मास कंजर्व रहता है। ठीक, question number 49, dimensional formula of coefficient of viscosity. Coefficient of viscosity का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है ये मैं निकाल देता हूं अभी तुरंत। देखिए question number 49, dimensional formula of coefficient of viscosity. Coefficient of viscosity किसको बोलते हैं? देखिए एक आप, अ, इक्वेशन पढ़े होंगे, F equal to, F equal to, अरे क्यों नहीं चल रहा है भाई, एक मिनट, हाँ क्या पढ़े होंगे, F equal to six pi eta R और ये भी, ये ईटा जो दिख रहा है ना, एन को हम लोग जो खींचे हैं वही कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है। यदि हम इसको लिखेंगे तो eta equal to F divide by six pi और ये हो जाएगा आर और ये भी। किसी भी कांस्टेंट का डायमेंशन नहीं होता है या डायमेंशन से उसको कोई लेना देना नहीं है, तो सिक्स पाई कांस्टेंट इसको आप हटा दीजिए और यहाँ से आप लिख लीजिए एफ डिवाइड बाई आर और ये भी, आप यहाँ से डायमेंशन डायरेक्ट लिख लीजिए। एफ क्या है, फोर्स, यानी हम लिख सकते हैं M L T minus two, ये फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला है, मुझे याद है इसलिए हमने लिख दिया यहाँ पे माइनस टू और डिवाइड बाई आर, आर मतलब रेडियस, रेडियस मतलब लेंथ एल, और भी, भी मतलब वेलोसिटी, वेलोसिटी मतलब, अ, एल टी माइनस वन। इसको आप सेट कर लीजिए केवल, ये कितना हो जाएगा, एक एल से एक ऊपर नीचे कट जाएगा और ये हो जाएगा एम, और इसको एल ऊपर ले चलेंगे तो एल माइनस वन हो जाएगा, इसको ऊपर ले चलेंगे तो टी टू दी पावर एक इसमें जुट जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। अब आप ऑप्शन मिला लीजिए, एम, एम वन है यहाँ पे, कुछ नहीं रहा था तो वन है, M one L minus one T minus one, कहाँ गया एम वन एल, पहला ऑप्शन नहीं होगा, दूसरा एम एल स्क्वायर है नहीं होगा, एम एल स्क्वायर है नहीं होगा, M L minus one, option number D correct हो जाएगा। ठीक है, ये इसका डायमेंशन था। लास्ट क्वेश्चन सेट वन का, solids are heated by the mode of, solid को हम लोग किस मोड से हम लोग हीट करते हैं, है ना, कंडक्शन, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, तीन तरीके का हमने बताया था, है ना। तो सॉलिड, सॉलिड की यदि बात होती है तो सॉलिड का मोड ऑफ हीटनेस पूछा गया है, तो ये कंडक्शन मेथड द्वारा होता है। इसको यदि आप समझ, समझें तो हजारीबाग में जितने भी बच्चे आते हैं कढ़ाई में ज़रूर खाना बनाते होंगे, तो आप समझिए कि कढ़ाई में यदि सब्जी भूनते भूनते इसमें यदि छोलनी डाल करके छोड़ दिया जाए, है ना, तो कुछ समय अंतराल के बाद धीरे धीरे हीट क्या होगा, इसमें ट्रांसफॉर्म होने लगेगा मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन के अनुसार, और ये धीरे धीरे पूरा गर्म हो जाएगा, यानी ये कंडक्ट कर रहा है, इसलिए ये कंडक्शन होगा। ठीक, I hope कि पहला सेट आपको बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा, है ना। इसमें 50 क्वेश्चन था, ये 50 क्वेश्चन आप लोग को डिलीवर कर दिया गया है, और उस 50 क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनना चाहिए था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसको भी एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताया गया है। फिर से मैं आपको एक बार सूचना दे देता हूँ, CWH Science Hazaribagh science के बच्चों के लिए सभी तरह का कोर्स, खास करके इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों के लिए ला रही है। 2 मार्च से वो सारे कोर्सेज चलने लगेगी आपके पैड बैच में। आप हमारे ऑफिशियल जो नंबर मिलेगा या तो फिर जो आपको बैनर में दिखेगा उस पर फ़ोन करके या तो फिर मैसेज करके आप उसको डिटेल पता कर सकते हैं। 2 तारीख से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी और भी जितने स्ट्रीम हैं साइंस के, वो सभी इसी चैनल पर CWH Science पे चलेगा। ठीक है, नेक्स्ट अगला सेट हम लोग थोड़ी देर में हम लोग देखते हैं इसको। तब तक के लिए धन्यवाद।